हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल UK study circle में। साथियों, आज वेनेसडे स्पेशल वीडियो की बारी है और आज से हम शुरू कर रहे हैं उत्तराखंड के सामान्य ज्ञान से रिलेटेड मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की सीरीज, जिसमें हम उत्तराखंड के इतिहास, भूगोल, सांस्कृतिक और सामाजिक विरासत, नदियां, मेले, यात्रा आदि उन सभी टॉपिक्स से रिलेटेड फैक्ट्स और इंफॉर्मेशन पर आधारित मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस का प्रैक्टिस सेट लेकर आएंगे, जिससे कि आने वाले एग्जाम्स में आपका परफॉर्मेंस और अच्छा हो सके और आप उसमें अपना सिलेक्शन पक्का कर सकें। तो फ्रेंड्स, आज का यह वीडियो इसी सीरीज़ का पहला भाग है, तो इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा और साथ में नोट्स भी बनाते हुए चलिएगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। इस सीरीज का पहला क्वेश्चन है, कत्यूरियों की राजधानी का pandukeshwar tamrapatra में वर्णित नाम क्या है? इसके ऑप्शंस हैं ए करवीपुर, बी कार्तिकेयपुर, सी टंकणपुर या डी हर्षपुर। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी कार्तिकेयपुर। साथियों, बद्रीनाथ मंदिर के समीप पांडुकेश्वर मंदिर है, जहां से चार ताम्रपत्र कार्तिकेयपुर राजवंश से संबंधित प्राप्त हुए थे। एक ताम्रपत्र में राजाओं की तीन वंशावलियों का वर्णन है। इसमें बताया गया है कि देशट देव का पुत्र पद्मदेव राजा चौथी पीढ़ी का बताया गया है। इस ताम्रपत्र में कत्यूरियों की राजधानी कार्तिकेयपुर बताई गई है। एक दूसरे ताम्रपत्र में एक पीढ़ी और अधिक लिखी हुई है, यानी पांच पीढ़ियों की इंफॉर्मेशन उसमें दी हुई है। यानी उसमें दिया है कि राजा पद्मदेव का पुत्र सुभिक्षराज देव नाम से जाना जाता था। इसके अलावा पांडुकेश्वर ताम्र पांडुकेश्वर के ताम्रपत्रों में ललित सूरदेव, देशटदेव, निम्बरदेव आदि राजाओं का भी वर्णन किया गया है। इस ताम्रपत्र में देशटदेव के राजमंत्री भट्ट हरिशर्मा और युद्ध मंत्री नंदादित्य का भी उल्लेख किया गया है। इसमें टंगनपुर के कर्मचारियों का भी उल्लेख मिलता है और इन पांडुकेश्वर ताम्रपत्रों की जो लिपि है वो ब्राह्मी लिपि और पाली भाषा में इनको लिखा गया है। दूसरा क्वेश्चन है, उत्तराखंड के निम्न जनपदों को उनकी साक्षरता प्रतिशत 2011 के अनुसार आरोही क्रम में व्यवस्थित करना है। तो फ्रेंड्स, इसमें जो सही आंसर है इसका वो है ऑप्शन बी हरिद्वार, उत्तरकाशी, टिहरी और बागेश्वर। यानी हरिद्वार की इन चार जिलों में से हरिद्वार की साक्षरता सबसे कम और बागेश्वर की सबसे अधिक है। 2011 की जनगणना के अनुसार ये इन चार जिलों का सही क्रम है आरोही क्रम में। सबसे पहले हरिद्वार 73.43% इसकी साक्षरता, उसके बाद उत्तरकाशी, फिर टिहरी और सबसे ज़्यादा बागेश्वर जिसकी साक्षरता दर 80.01% रही है जनगणना 2011 के अनुसार। और 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य की जो औसत साक्षरता दर है वो 78.82% है। इसमें से पुरुषों की साक्षरता 87.40% और महिलाओं की 70%।
औसत साक्षरता की दृष्टि से राज्य का भारत में सत्रहवां स्थान है, जिसमें पुरुषों का स्थान तेरहवां और महिलाओं का बीसवां स्थान है। बात करें राज्य में औसत साक्षरता में जो वृद्धि हुई 2001 से 11 की, तो महिलाओं की साक्षरता दर में दस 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 दशमलव चार प्रतिशत की और पुरुषों की साक्षरता दर में चार दशमलव एक प्रतिशत की वृद्धि हुई और कुल जो औसत साक्षरता में वृद्धि हुई वो सात दशमलव दो प्रतिशत की हुई। सर्वाधिक साक्षरता देहरादून जिले की 84.25 परसेंट और सबसे कम साक्षरता रही उधम सिंह नगर की 73.1 परसेंट। अगला प्रश्न है, uttarakhand kranti dal की स्थापना किस वर्ष हुई? इसके ऑप्शंस हैं ए उन्नीस सौ छिहत्तर, बी उन्नीस सौ बहत्तर, सी उन्नीस सौ उनासी या डी उन्नीस सौ नवासी। uttarakhand kranti dal की स्थापना हुई उन्नीस सौ नवासी में, यानी ऑप्शन सी जो है इसका वो सही आंसर होगा। पर्वतीय जन विकास समिति के मसूरी सम्मेलन में सबसे पहले uttarakhand kranti dal की स्थापना पर सहमति बनी थी। इसके बाद 25 जुलाई उन्नीस सौ उनासी को बिपिन चंद्र त्रिपाठी, देवीदत्त पंत और इंद्रमणि इंद्रमणि बडोनी तथा काशी सिंह ऐरी ने नैनीताल में uttarakhand kranti dal की स्थापना की। इस पार्टी के यानी uttarakhand kranti dal के सबसे पहले अध्यक्ष बने थे देवीदत्त पंत और वर्तमान में इसके लीडर, प्रमुख लीडर हैं काशी सिंह ऐरी और वर्तमान अध्यक्ष हैं दिवाकर भट्ट। uttarakhand kranti dal का मुख्यालय देहरादून में है। अगला जो प्रश्न है इसमें आपने बताना है कि ladhiya nadi किस मुख्य नदी की सहायक नदी है। इसके ऑप्शंस हैं ए यमुना, बी काली, सी गंगा या डी अलकनंदा। तो साथियों ladhiya nadi काली नदी की सहायक नदी है, यानी इसका जो ऑप्शन बी है वो बिल्कुल सही आंसर है। ladhiya nadi का उद्गम स्थल गजार है, जो कि अल्मोड़ा पिथौरागढ़ नैनीताल का मिलन बिंदु है। लधिया उत्तराखंड की काली नदी में मिलने वाली सबसे अंतिम नदी है। यह नदी चूका चंपावत में काली नदी से मिलती है। ladhiya nadi पश्चिम से पूर्व की ओर बहने वाली नदी है और काली में मिलने से पहले ladhiya nadi में राटिया नदी मिल जाती है। लधिया और राटिया के संगम पर प्रसिद्ध मीठा रीठा साहिब, जो कि सिखों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है, स्थित है। अगला क्वेश्चन है, किस राष्ट्रीय उद्यान के मध्य में पाटलीदून स्थित है? और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान, इसके मध्य में पाटलीदून स्थित है। यह एशिया का पहला राष्ट्रीय उद्यान है। 1936 में हेली नेशनल पार्क के नाम से इसको स्थापित किया गया था। यह उत्तराखंड के दो जिलों नैनीताल और पौड़ी में विस्तृत है। स्वतंत्रता के बाद इसका नाम बदलकर रामगंगा नेशनल पार्क कर दिया गया था और 1956 में प्रकृति प्रेमी जिम कॉर्बेट के नाम पर इस राष्ट्रीय उद्यान का नाम जिम corbet national park रख दिया गया था। इसका क्षेत्रफल 520.82 किलोमीटर स्क्वायर है। इसका प्रवेश द्वार ढिकाला में है और इस पार्क के मध्य में पाटली दून, दून का मतलब घाटी होता है, स्थित है और यहाँ से पश्चिमी रामगंगा नदी भी प्रवाहित होती है। 1973 में सबसे पहले प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत यहीं से की गई थी।
तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।